फैमिली के जो सब्सक्राइबर्स हैं उनकी शिकायत थी कि जो हमारा यूपीएससी पीएससी कॉरिडोर है उस पर मेरे वीडियोस नहीं आ रहे। बात बिल्कुल सही है। ऐसे हालांकि आशीष जो है काफी संभाल रहे हैं, आशीष जो है गवर्नमेंट स्कीम नहीं लेकर आ रहे हैं और साथ ही साथ आपको न्यूज़पेपर वगैरह भी करा रहे हैं। और जो आशीष जो आप देख रहे हैं अपने मेरे जो पुराने वीडियोज आ रहे हैं वो भी आशीष लेकर ही आ रहे हैं आपके लिए, जो री रिकॉर्डिंग हो रही है उन्हीं की बदौलत हो रही है। एक्चुअली नाम भले वो मेरा डालें तो वो सब तो चल रहा है, लेकिन जो हमारा मेरा जो खास करके जो नेक्स्ट है, मतलब जैसे इकॉनमी हो गया, एनवायरमेंट हो गया, इसमें प्रोग्रेस रुकी हुई है, है ना, जो कि वाकई आपकी शिकायत बिल्कुल सही है। एक्चुअली मैंने स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज पे जो है, आप यूट्यूब पे देखिए स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज, वहां पे मैंने हिस्ट्री पढ़ानी शुरू की है। वो कंप्लीट कंपाइलेशन है हिस्ट्री का, हालांकि फैक्ट्स हैं लेकिन हिस्ट्री में फैक्ट्स ही आते हैं, तो मैंने उसमें जो है अपना एक्सप्लेनेशन जोड़ दिया है। तो आपसे ये जो मेरी रिक्वेस्ट है कि जो आप हिस्ट्री है वहां पे मेरा देखते रहिए और उससे आपको यूपीएससी हो या स्टेट पीएससी हो कहीं भी फायदा तो होने वाला है, इसमें कोई डाउट नहीं है, अच्छा खासा फायदा होने वाला है आपको। मैं हिंदी में भी करा रहा हूँ, इंग्लिश में भी करा रहा हूँ, तो आपकी मर्जी है क्या देखें। तो चलिए जो है हम लोग क्या कर रहे थे, एनवायरमेंट में हमने जो है करंट अफेयर जानते हैं आप किनका कंपाइलेशन हम कर रहे थे, तो वहां पे हमने जो pollution तक कर लिया था और बायोडाइवर्सिटी की शुरुआत की थी, तो वहां हमने प्रोजेक्ट टाइगर हो गया, प्रोजेक्ट एलिफेंट हो गया, जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट हो गया, ये सारी चीजें जो है हमने वहाँ पे देखी थी। बायोडाइवर्सिटी जो आपका UNESCO man and biospherereserve जो है, ये सारी चीजें हमने देख ली थी, हॉटस्पॉट भी देख लिया था। तो अब जो है उसी जो है सीरीज में बायोडाइवर्सिटी वाले में ही आज हम देखेंगे राइनो का प्रोटेक्शन इंडिया में कैसे होता है, क्या होता है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, लास्ट पेज में जो करंट अफेयर आया था विजन में, तो उसको जो है मैंने आपके लिए डाल दिया है मॉडिफाई करके, और साथ ही साथ जो स्टैटिक पोर्शन है आपके शंकर या पीएमएफ IAS वगैरह कहीं भी जो मुझे मिला उसको भी मैंने जो है उससे बना के अच्छे से आपको जो है अपना मटेरियल सिंप्लीफाई करके यहाँ पे जोड़ दिया। तो आपका जो है बायोडाइवर्सिटी का स्टैटिक भी चल रहा है और साथ ही डायनामिक भी चल रहा है। और मैंने बताया था कि दूसरी जो डायरेक्शन निकलेगी वो ओनली एंड ओनली करंट की निकलेगी, जैसे डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया, ज्योग्राफी हो गया, वो करंट की निकलेगी। लेकिन यहाँ पे जो हम राइनो प्रोटेक्शन देख रहे हैं इसमें करंट और स्टैटिक दोनों होगा और आगे भी ये चीजें जो है बायोडाइवर्सिटी में कंटिन्यू रहेंगी। तो लेक्चर की शुरुआत हो उससे पहले जो है आप ये क्वेश्चन देखिए। ये क्वेश्चन आया upsc 2019 में ही। अब मैं जो है यहाँ पे क्वेश्चन आपको पढ़ूंगा और इसका आंसर हम तब करेंगे जब हम ये लेक्चर जो है कंप्लीट कर लेंगे। पहला स्टेटमेंट ये था कि the one horn rhinos is a rhino species native to the Indian subcontinent. दूसरा, it is listed as critically endangered on the IUCN red list. And the third statement is it mainly breeds in the Terai grasslands of the northern India. और बाकी आपके ऑप्शंस थे। हम यहाँ लौट के आएंगे, लेक्चर करने के बाद आएंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए राइनोसेरोस जो है इसकी एक स्पेसीज नहीं है, है ना। स्पेसीज, स्पेसीज जो आपको इसको पढ़नी है, मतलब नाम जो जानना है, सिक्स जानना है। अफ्रीका में तीन है और एशिया में तीन है। अफ्रीका में जो तीन है, ब्लैक राइनोसेरस पहला है। इसका मतलब ये नहीं कि ब्लैक होता है, वो नाम पड़ गया है ब्रिटिश लोगों के कारण। आपको जो है नाम याद रखना है, ब्लैक राइनोसेरस, दूसरा है व्हाइट राइनोसेरस और तीसरा है नाइल राइनोसेरस। आपको अब इनसे कोई लेना देना नहीं, नाम जान लिया। एशिया में जो है राइनो की तीन स्पेसीज हैं। एक है जावन, जावा जो है अपने इंडोनेशिया का, दूसरा है सुमात्रन, वो भी इंडोनेशिया का, मतलब मैं ऐसा नहीं कि बस वो इंडोनेशिया में है, है साउथ ईस्ट एशिया में, इंडिया में भी था पहले, वो बताऊंगा मैं आपको। लेकिन जो स्पेसीज का नाम पड़ा है वहां के आइलैंड पे पड़ा है, जावन, सुमात्रन और एक आपका इंडियन हो गया। तो इंडियन वाला क्या इंडिया में है, बस देखेंगे आगे। अच्छा चलिए सबसे पहले बात करते हैं सुमात्रन राइनो की। जो सुमात्रन राइनोसेरस है वो जो है सारे के सारे राइनोसोरस के जो आप छह स्पेसीज देख रहे हो, सिक्स स्पेसीज देख रहे हो, उसमें उसकी साइज जो स्मॉलेस्ट है और वो मोस्ट इंडेंजर्ड है, सबसे ज्यादा क्रिटिकल सिचुएशन में है। इंडिया में पहले ये हिमालय के फुट हिल्स में होता था, अब जो है ये इंडिया में तो एक्सटेंट हो चुका है, एक्सटिंक्ट हो चुका है, सॉरी। तो मतलब क्या समझा कि सुमात्रन राइनोसोरस पहले इंडिया में भी था, देखिए नाम है सुमात्रन लेकिन इंडिया में था, लेकिन अब जो ये है इंडिया से एक्सटिंक्ट हो चुका है। दूसरा है जावन राइनोसेरस, ये भी इंडिया में एक्सटिंक्ट हो चुका है। तो इंडिया में बचा क्या बताइए, इंडियन राइनोसेरस, जिसको हम लोग ग्रेट इंडियन राइनोसेरस भी बोलते हैं। पता नहीं इतना ग्रेट क्यों है। देखिए जो जावन राइनोसेरस है उसका स्मॉल नंबर जो है अभी जावा और वियतनाम में आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम अपने टॉपिक पे आते हैं इंडियन राइनोसेरस की बात। तो सबसे पहले तो देखिए इसको हम लोग the great one one horn rhinoceros बोलते हैं। इसके जो नाक पे जो हॉर्न होता है वो सिंगल नंबर में होता है और अफ्रीकन वाला जो होता है उसमें दो होते हैं। तो ग्रेट वन हॉर्न राइनो जो है उसका साइंटिफिक नाम क्या है, राइनोसेरस यूनिकॉर्निस। यूनिकॉर्निस क्यों? क्योंकि एक हॉर्न है, यूनिकॉर्निस। ओके, आईयूसीएन का स्टेटस क्या है देखिए, आईयूसीएन बोलता है कि वल्नरेबल है। एग्जाम में क्रिटिकली इंडेंजर्ड बोल दे या इंडेंजर्ड बोल दे, कुछ ऐसा बोले तो प्लीज गलत मत करिएगा। आईयूसीएन का जो स्टेटस है वो जो है वल्नरेबल है। लेकिन मैंने आपको आईयूसीएन तो पढ़ाया था, साथ ही साथ मैंने आपको साइट्स भी पढ़ाया था, कन्वेंशन ऑन जो है उसके ट्रेड जो है इंडेंजर्ड स्पेसीज की, उसके वो अपेंडिक्स वन में आता है। मैंने तीन अपेंडिक्स पढ़ाए थे, सही सब पढ़ा दिया है, पिछले लेक्चर में देख लीजिए। साइट्स के अपेंडिक्स वन में आता है। मैंने आपको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में भी जो है आपको शेड्यूल पढ़ाए थे, तो वहां पे तो देखिए जो सबसे क्रिटिकल शेड्यूल होता है जहां पे सबसे ज्यादा कंजर्वेशन होती है, शेड्यूल वन में है आपका ग्रेट वन हॉर्न राइनोसेरस। तीन ये जिसको कंजर्वेशन स्टेटस है, आप तीनों याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। दूसरी बात यह है कि जो ग्रेट वन हॉर्न राइनोसेरस है, जो आपका इंडियन राइनोसेरस है, ऐसा नहीं है कि बस इंडिया में है, और भी कंट्रीज में है आसपास के, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में है इनफैक्ट। लेकिन 85% जो उसकी पॉपुलेशन है इंडियन राइनोसेरस की, वो इंडिया में भी होती है। बात यहीं तक नहीं रुकेगी, इंडिया में भी जो होती है उसमें 91% जो है वो अपने आसाम के स्टेट में होती है। इसीलिए काजीरंगा इतना फेमस हो गया है राइनो के लिए, क्योंकि इंडिया में जो राइनो की पॉपुलेशन है वो 91% आसाम में है, और ओवरऑल जो इंडियन राइनोसेरस, ये जो वन हॉर्न राइनोसेरस है, उसकी 85% पॉपुलेशन जो है आपके प्यारे भारत इंडिया में, जैसा आशीष बताते हैं। तो देखिए इंडिया में नहीं है, बाकी और भी कुछ कंट्री में है, तो बाकी 8% कहाँ है? नेपाल में है, भूटान में है और पाकिस्तान में है। ऐसे खींच दीजिए लाइन, पाकिस्तान इंडिया हो गया, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, मैप दिखा दूंगा आगे, और इंडिया हो गया। तो ये चार कंट्री में इसकी पॉपुलेशन पाई जाती है।
एक बात मैं फीचर बताया थोड़े आपके इंटरेस्ट के लिए, लेकिन आप सुन लो, लेकिन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इंडियन राइनोसेरस जो है थोड़े शॉर्ट डिस्टेंस के लिए 40 किलोमीटर पर आवर से जोड़ सक, दौड़ सकता है, तो इतना नहीं है कि मतलब मोटापा हो गया तो वो नहीं दौड़ेगा, नहीं, 40 किलोमीटर पर आवर से दौड़ लेगा और आपको पकड़ लेगा। लेकिन for short period of time आपको याद क्या रखना है कि ये एक्सीलेंट स्विमर है, स्विम कर लेता है ये, ओके। इसमें जो है देखिए हियरिंग और सेंसिंग की स्मेल जो है, सॉरी स्मेलिंग की सेंस जो होती है वो बहुत अच्छी होती है, लेकिन इसकी आईसाइट थोड़ी पुअर होती है, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं था। रेंज क्या है और उसका हैबिटेट कहाँ होता है और उसको ecology में मेजर थ्रेट क्या है, सुनिए। जो आपका इंडियन राइनोसेरस है, अगर नॉर्दर्न इंडिया की बात करें तो जो इंडस है उसके अलोंग, गंगा के अलोंग, ब्रह्मपुत्रा के अलोंग, इसीलिए तो आसाम फेमस है, और नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, यहां आपको थोड़ा बहुत जो है इंडियन राइनोसेरस जो मिल जाएगा। पाकिस्तान में भी मिलेगा, पाकिस्तान के भी इंडस के रिवरेन ग्रासलैंड में मिल जाएगा। और जो हिमालय की फुट हिल्स हैं जिनको तराई रीजन बोलते हैं, जहां पे पानी जमा रहता है वहां पे भी होता है। ये रहता कैसी जगह में, देखिए हैबिटेट कैसा होता है इसका, एलुवियल। एलुवियल मतलब क्या, जहां पे नदी के जमाई हुई मिट्टी से बना हुआ उपजाऊ जमीन हो, फर्टाइल लैंड हो। एलुवियल जो लैंड होता है, एलुवियल जो सॉइल होती है, उस पे जो ग्रासलैंड बनते हैं, लंबे लंबे ग्रासेस, और फिर स्वाम्प, दलदली एरिया या फिर फॉरेस्ट, जंगल, ऐसे जगहों पे जो होता है ये खुली, इसको जो है समझ लीजिए कि ग्रासलैंड चाहिए इसको, है ना। कोई भी बड़े एनिमल होते हैं तो उनको ग्रासलैंड चाहिए होता है। ecology मेजर थ्रेट है ना, क्या है जो इनका इकोलॉजिकल मेजर थ्रेट क्या है, एक तो हैबिटेट लॉस हो रहा है। अब एलुवियल प्लेन में रहेंगे तो लोग तो वहां पे खेत बना देंगे, फार्मिंग शुरू कर देंगे, तो कहां बचेंगे ये बेचारे। हैबिटेट का फ्रैगमेंटेशन हो रहा है, एक पॉपुलेशन यहाँ पे, एक पॉपुलेशन वहां पे, मेटिंग नहीं हो रही है। जब प्रेमी युगल मिलेंगे नहीं तो बच्चा पैदा कैसे होगा, बच्चा पैदा नहीं होगा तो फिर पॉपुलेशन कैसे स्टेबल रहेगी। तो हैबिटेट का फ्रैगमेंटेशन भी हो रहा है। मुझे लगता है कि कोविड के टाइम पे हम इंसानों का भी फ्रैगमेंटेशन हो गया है, तो मुझे लगता है कि इस टाइम पे अगर इंडिया की पॉपुलेशन, अच्छा जो नहीं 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 सॉरी, अधिकतर लोग तो मैरिज के बाद, तो मैरिड लोग जो हैं वहां की तो पॉपुलेशन जरूर नहीं, वहां की तो नहीं घटेगी, लेकिन जैसे लिव इन वगैरह वाले से थे अगर वहां, तो फिर तो वो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि वहां फिर पॉपुलेशन घट जाएगी। तो इनका भी वही हुआ, राइनोसेरस का आपने हैबिटेट जो है फ्रैगमेंटेशन कर दिया, प्यार में डाल दिया दरार। पोचिंग कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि उनका जो हॉर्न होता है, हॉर्न जो होता है उसका मेडिसिनल यूज होता है चाइना में बहुत ज्यादा, और साउथ ईस्ट जो कि कंट्रीज हैं वो भी इसका बहुत ज्यादा यूज करती हैं, और हमारी कंट्री में कम है इसका हॉर्न का यूज, लेकिन पोचर का क्या है, यहां से हॉर्न लिया कहीं और लेकर गए। अच्छा हॉर्न रिजनरेट होता है कि हॉर्न जानते हैं आप रिजनरेट होता है, लेकिन फिर भी मार देते हैं क्योंकि उसको जो है बेहोश करना उनको थोड़े ना आता, पकड़ेंगे थोड़े ना, सीधा सीधा उनको किल कर देते हैं और हॉर्न ले लेते हैं, बस एक हॉर्न के लिए जो कि रिजनरेट होती है। The poachers kill the rhinos. One and rhino का जो मैंने आपको डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ाया था, मैं पाकिस्तान, नेपाल, ये सब, भूटान जो है, थोड़ा सा बांग्लादेश और इंडिया बोला है, तो देख लीजिए ये बना इसका मैप, है ना। यहाँ पे पाकिस्तान का थोड़ा सा एरिया हो गया इंडस के अराउंड, फिर ये गंगा, इंडस जो भी है, और फिर यहाँ चले जाइए तो देखिए यहाँ पे क्रॉस कर रहा तो नेपाल भी हो गया, नेपाल का तराई रीजन आपको बोला मैंने। फिर यहाँ पे भूटान को जो आपका जो मानस है wild life sorry national park, उसकी जो बॉर्डर जो है भूटान की रॉयल जो है नेशनल पार्क उससे मैच होती है, तो दोनों का कंजॉइंट है यहाँ पे ना, कॉन्टिगुअस है, तो भूटान में भी है।
फिर ये पूरा एरिया आपके इंडिया में देखिए थोड़ा सा बांग्लादेश को भी क्रस कट कर रहा है। तो ये इसका जो है राइनो का, वन हॉर्न राइनो का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया मैप के हिसाब से। हैबिटेट इंडिया में अगर बात करें, मैंने तो आपको बता दी कि चलिए साउथ जो है आपका जो सब कॉन्टिनेंट है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कहां कहां है, देखिए श्रीलंका मत बोल दीजिएगा, लेकिन इंडिया में कहां हैबिटेट है इसका देखिए। इंडिया में देखिए ओनली एंड ओनली टॉल जो ग्रासलैंड्स होते हैं उनमें होता है, और हिमालय के जो फुट हिल्स होते हैं तराई रीजन, उसके जो है जंगलों में होता है ये। अब इंडिया में जो राइनो है मेनली आपके आसाम के काजीरंगा नेशनल पार्क में मिल जाएगा आपको। वहीं पे पोबो, पोबितोरा जो है, पोबितोरा बोलते हैं, तोरा लिख लीजिएगा, पोबितोरा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहां पे है। ओरांग नेशनल पार्क ये भी असम में वहां पे, और मानस नेशनल पार्क असम में। ये तो अब मैंने आपको चार मेनली जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और जो नेशनल पार्क असम के बताया जहां वो है, मैप दिखाऊंगा, डोंट वरी। लेकिन यहां ही नहीं है बस, आपका वेस्ट बंगाल का जो नॉर्दर्न एरिया जो चिकन नेक वाला, वहां पे चूंकि असम के आसपास है तो वहां पे जल्दापारा नेशनल पार्क और गोरुमारा नेशनल पार्क जो है वेस्ट बंगाल में, वहां भी, भी आपको इंडियन राइनो मिल जाएगा। अब मैंने तराई का रीजन पढ़ाया तो असम का भी तो नेपाल से बॉर्डर है, सॉरी उत्तर प्रदेश का भी तो नेपाल से बॉर्डर है, तो दुधवा नेशनल पार्क जो है वहां पे भी आपको थोड़े बहुत दो चार राइनोज मिल जाएंगे। अगर मैं पार्टिकुलरली असम में हैबिटेट की बात करूं इंडियन राइनो की तो कहां होगा, देखिए मैंने मार्क कर दिया है, मैंने आपको ओरांग नेशनल पार्क बोला था, हो गया। मैंने आपको बोला था कि भूटान से कॉन्टिगुअस आपका मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मानस नेशनल पार्क, ये देखिए मानस हो गया, ओरांग हो गया। फिर जो मैंने आपको वहां पे शायद नहीं बोला, लेकिन ये देखिए ये है बूरा चपोरी, बूरा चपोरी और साथ ही साथ लाओखोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ऐसा ही इसका नाम है, बूरा चपोरी लाओखोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इसमें भी इंडियन राइनो मिल जाएगा। और very famous Kaziranga national park में भी आपको मिल जाएगा। और यहां देख लीजिए थोड़ा बहुत जो है आपको यहां पे दिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क में भी मिल जाएगा, है ना, तिनसुकिया के आसपास। अब यहां मैप देख के अरुणाचल प्रदेश मत बोल दीजिएगा, ये मैं असम का ही पूरा मैप है, तो दिब्रू साइखोवा भी जो है असम में ही है। और यहाँ पे देखिए पोबोतिरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यहाँ पे मेघालय और असम के बिल्कुल बॉर्डर पे देख रहे हैं दिसपुर के आसपास, ये है पोबोतिरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो फिर से बोल दूं, मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या Manas national park, Orang national park, Bura Chapori Laokhowa wildlife sanctuary, Kaziranga national park, ये हो गया आपका दिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क, और यहाँ पे हो गया आपका पोबोतिरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये सारे जगह पे आपको इंडियन राइनो मिल जाएगा। वेस्ट बंगाल की बात की थी तो मैंने आपको बोला था गोरुमारा और जल्दापारा, ये देखिए आसाम का यहाँ पे बॉर्डर शुरू होता है, उसके जस्ट पहले बक्सा टाइगर रिजर्व है, उसके पहले गोरुमारा और जल्दापारा नेशनल पार्क, उसमें भी इंडियन राइनो मिल जाएगा। अब यूपी को कैसे छोड़ दें, आदित्यनाथ गुस्सा हो जाएंगे। तो यूपी और नेपाल के बॉर्डर पे देखिए ये जो एरिया है, यहाँ पे दुधवा नेशनल पार्क है, देख रहे हैं ना आप, नेपाल के साथ बॉर्डर है इसकी कंजॉइंट, यहां भी आपको थोड़े बहुत राइनोज मिल जाएंगे।
अब एक प्रोजेक्ट है इंडियन राइनोज का डीएनए डेटाबेस से रिलेटेड। देखिए ministry of environment forest and climate change है, वो बोल रही है कि हम एक प्रोजेक्ट लेकर आएँगे, या इनफैक्ट बोल दिया है कि हम एक प्रोजेक्ट लेकर आएँगे और सारे के सारे एक एक चुन के इंडियन राइनो की जो है हम डीएनए प्रोफाइलिंग कर देंगे। इतनी इंपॉर्टेंट चीज है, डीएनए प्रोफाइलिंग करके उनकी डीएनए टैगिंग कर देंगे ताकि उनकी जो है पोचिंग, स्मगलिंग, ये सब सारी चीजें जो है ना हो पाए। और डेडलाइन क्या दिया था, बोला था कि 2021 तक सारे के सारे इंडियन राइनोज को जो वाइल्ड में है उनको हम जो है डीएनए सीक्वेंस कर देंगे। एक बात की, तो इससे क्या होगा कि उनकी जो पोचिंग पे है उस पर थोड़ी रोकथाम लगेगी और साथ ही साथ वाइल्ड लाइफ क्राइम के लिए एविडेंस आएगा कि अगर ये पार्टिकुलर जीन का राइनो यहाँ मरा था तो जो है मतलब आप उसे थोड़ा बहुत ट्रेस कर सकते हो। तो वाइल्ड लाइफ क्राइम जो आपका wild life crime control bureau याद है ना, भूलिएगा मत। The database जो अभी से जो डेटाबेस बनेगा उसको होस्ट कौन करेगा, सर्वर कौन चलाएगा उसका, ऑलरेडी पढ़ा दिया है wild life institute of India जिसका कि हेडक्वार्टर देहरादून में है, वहाँ पे जो है इसका डेटाबेस जो है होस्ट किया जाएगा। अब ये कि ये रिसेंट फैक्ट है national rhino conservation strategy. National rhino conservation strategy जो है एक ओवरऑल अम्ब्रेला जो है प्रोग्राम है, उसका क्या है पर्पस क्या है, it calls for active engagement between India and Nepal to conserve the great one horned rhinoceros. मैंने आपको मैप दिखाया था, तो जैसे मैंने आपको दुधवा वगैरह पढ़ाया था, देखिए देखिए आप एक काम करिए, आप ये वाला मैप देखिए, बड़ा वाला, तब आपको समझ में आएगा। ये देख रहे हो आप कॉन्टिग्यूअस जोन, अब ये जो एरिया है नेपाल और इंडिया दोनों जो है शेयर कर रहे हैं। अब यहाँ भी राइनो है, तो अगर उसका मैनेजमेंट हम ऐसे करें कि दोनों कंट्री साथ में आपस में कोऑर्डिनेट करके करें, तो आप खुद सोचिए कि कंजर्वेशन अच्छी होगी, है ना, एक ही तरह की पॉलिसी लाएँ। तो यही जो नेशनल Rhino Conservation Strategy है उसका पर्पस जो है नेशनल ही नहीं इंटरनेशनल भी है। एंगेजमेंट करेंगे इंडिया और नेपाल के बीच में ताकि मिल के जो है ग्रेट वन हॉर्न राइनोसेरस की कंजर्वेशन की जाए। तो प्लान क्या बोलता है कि ये जो आपके जो यूपी का और उधर नेपाल का जो बॉर्डर है, दोनों में राइनो की एक सिंगल पॉपुलेशन, सिंगल पॉपुलेशन मतलब एक राइनो नहीं है, एक तरह की पॉपुलेशन है। आपका जो नेपाल है वहाँ पे जो है प्लेसेज हैं, कंजर्वेशन रिजर्व जो है शुक्ला फांटा, उसको नहीं याद रखने की जरूरत है। और साथ में नेपाल में जो है चितवन नेशनल पार्क है, ये थोड़ा आप याद रखिए, नेपाल का खास करके चितवन नेशनल पार्क। और आपके इंडिया में यूपी में वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, ये सॉरी यूपी में नहीं, ये चंपारण में बिहार में पड़ता है, तो बिहार की भी तो बॉर्डर जुड़ रही थी ना वहाँ पे नेपाल से। तो बिहार में वाल्मीकि टाइगर रिजर्व और यूपी में दुधवा नेशनल पार्क और उधर नेपाल में शुक्ला फंटा और चितवन नेशनल पार्क, ये चारों आपस में जो है मिलके कोऑर्डिनेट करें, क्योंकि पॉलिटिकली तो बाउंड्री सेपरेटेड है, लेकिन राइनो क्या जाने पॉलिटिकल बाउंड्री को, है ना, पंछी नदियाँ पवन के झोंके क्या समझे पॉलिटिकल बाउंड्री को, वो तो घुस जाएँगे इधर से उधर मीटिंग करने के लिए। तो सारे को आपस में दोनों कंट्री को बात करके ये चार कंजर्वेशन रिजर्व में जो है नेशनल Rhino Conservation की स्ट्रेटजी चलानी है। तो क्या बोलता है ये प्रोजेक्ट की मैनेजमेंट करें टू पॉपुलेशन का, टू पॉपुलेशन मतलब हमारा और उनका मिला के सेम प्रोटोकॉल से, तभी तो जो है यूनिफॉर्मिटी आएगी, तभी तो आप सही से सर्वेलेंस कर पाओगे। और दोनों पॉपुलेशन को अलग अलग आप मैनेज ना करो, ये एक तरह से दो पॉपुलेशन नहीं है, सेम ही पॉपुलेशन है। और ये प्लान ये बोलता है कि राइनो का जो उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको एक्सपैंड करें। एक्सपैंड करें मतलब नए हैबिटेट दें उनको, नए जगह पे उनको रिलोकेट करें, क्योंकि अगर मान लो आप एक जगह पे रखोगे तो कोई भी मान लो प्रॉब्लम होगी तो सारा पॉपुलेशन एक बार में खत्म हो जाएगा। तो थोड़ा रीडिस्ट्रीब्यूट करने की जरूरत है, इधर उधर फैलाने की जरूरत है, क्योंकि राइनो का जो जो पॉपुलेशन है 90% जो एक ही कंजर्वेशन रिजर्व में है, तो उसको थोड़ा एक्सपैंड करना पड़ेगा। एग्जिस्टिंग और नए जो पोटेंशियल राइनो के हैबिटेट हैं वो डेवलप करने पड़ेंगे, ये नेशनल प्रायोरिटी है। अब यहाँ जो आपका जो मेन टॉपिक आ गया है इंडियन राइनो विजन, जिसको हम लोग आईआरवी भी बोलते हैं, आईआरवी 2020 बोलते हैं, क्योंकि इसका पर्पस ये है कि 2020 तक राइनो की जो पॉपुलेशन है इंडिया में, असम में, सॉरी असम में जो राइनो की पॉपुलेशन है उसको 3000 कर दिया जाना है। ये लॉन्च हुई थी 2005 में, उस समय पे जो है आसाम में पार्टिकुलरली राइनो की पॉपुलेशन थी 2000। तो इंडियन राइनो विजन ये बोलता है कि 2020 तक, जो कि आपका ये साल आ चुका है, राइनो की पॉपुलेशन जो है 3000 कर देनी चाहिए। इसको इंप्लीमेंट कौन करता है, इससे सीधा का सीधा क्वेश्चन आ सकता है। देखिए आपका जो आसाम है, आसाम के स्टेट के अंदर काजीरंगा है, तो वहां का जो गवर्नमेंट का department of environment and forest है वो तो इन्वॉल्व है, पहली पार्टी हो गई। दूसरा, वहां पे आपको पता होगा कि बोडो ऑटोनोमस काउंसिल है ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए, तो उनको भी जिम्मा दिया गया है क्योंकि वो भी एक गवर्नमेंट के सिस्टम है, तो बोडो ऑटोनोमस काउंसिल भी इन्वॉल्व है। तो दो तो एक तो असम गवर्नमेंट नॉर्मल हो गई, उनका department of environment and forest, साथ ही साथ बोडो ऑटोनोमस काउंसिल भी हो गया। ये तो दो हो गए जो कि इंप्लीमेंट करेंगे, लेकिन सपोर्ट तो ऊपर से आएगा। ऊपर से कहां से आएगा? मैंने ऑलरेडी ये बॉडी पढ़ा दी है, W W F, world wide fund for nature. W W F का जो इंडिया आर्म है वो उसको सपोर्ट देगा, और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इसके अलावा एशियन राइनो के अलावा आपको पता ही है एलिफेंट एक्शन स्ट्रेटजी भी लेकर आया था, प्रोग्राम लेकर आया था। और सुनिए, इतना ही नहीं है, एक इंटरनेशनल राइनो फाउंडेशन है वो भी इसमें जो है सपोर्ट दे रहा है। और एक सेव the rhino campaign है, जूलॉजिकल इंस्टीट्यूशन जो वर्ल्ड वाइड है उनका मिला जुला, तो वो भी इसमें साथ दे रहा है। कई सारे लोकल एनजीओ भी इन्वॉल्व हैं और यूएस का एक NGO US fish and wild life service वो भी इन्वॉल्व है। तो सारे आपको जो नाम है स्लाइड रोक के आप जो है एक बार देख लीजिए, आपको भूलना नहीं है। विजन आपको मैंने ऑलरेडी बताया था कि जो राइनो की पॉपुलेशन है असम में 2000 से 3000 कर देनी है, और कब तक? 2020 तक, इसीलिए आईआरबी 2020 बोलते हैं। आया कब था? 2005 में। तो 15 साल में जो राइनो की पॉपुलेशन है 1000 बढ़ा देनी है। और ये जो पॉपुलेशन बढ़ानी है तो उसका जो मेन कंपोनेंट है राइनो का रिडिस्ट्रीब्यूशन। देखिए प्रॉब्लम क्या है कि काजीरंगा और पोबितोरा में जो है राइनो की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा डेंस है, तो कल को एक फ्लड आ जाए या कल को मान लीजिए कोई इन्फेक्शन आ गया तो सारे के सारे राइनो जो है मारे जाएंगे एक बार में। तो जरूरी है कि उनका हम जो है नए जो हैबिटेट दें, उनको नया घर दें। तो to ensure that these rhinos are distributed over at least 7 protected area में इनको फैला दें ताकि लॉन्ग टर्म वायबिलिटी आए। वायबिलिटी मतलब जिंदा रहना of the one horned rhino population, population का जिंदा रहना लॉन्ग टर्म वायबिलिटी है।
असम में जो है, अगर मैं अच्छा राइनो की जो है काउंटिंग भी की जाती है, असम में की जा रही है, हर तीन साल पे की जाती है। जो आपका लेटेस्ट है 2018 में हमने जो है असम में 2645 राइनोज ला दिए हैं। तो मुझे लगता है कि 2020 के बाद जो 21 में जब डेटा आएगा तो प्रोबेबली हमारे पास 3000 राइनो तो हो जाएंगे। 2645 ऑलरेडी 2018 में सेंसस में हो गए थे, तीन साल पे काउंटिंग की जाती है। असम की खाली बात कर रहा हूं, पूरे इंडिया की बात नहीं कर रहा। तो मैंने आपको बोला कि मेन कंपोनेंट जो है ट्रांसलोकेशन है। आपको कंसेप्चुअली ये समझना चाहिए कि अगर राइनो की जो हम पॉपुलेशन की कंसंट्रेशन एक जगह पे कर देंगे, एक प्रोटेक्टेड एरिया में कर देंगे, फॉर एग्जांपल मान लीजिए काजीरंगा में हमने कर दिया और काजीरंगा में कल को ब्रह्मपुत्रा का फ्लड आ गया है ना, या पोचर बहुत ज्यादा आ गए, तो सारे के सारे एक जगह जो है राइनो की वल्नरेबिलिटी बढ़ जाएगी और रिस्क है कि they might get extinct from Assam. तो इसलिए जो है कौन कौन से जो है कैलामिटीज आ सकती हैं, देखिए एपिडेमिक आ सकता है, कोई बीमारी आ जाए, अब तो पैंडेमिक की बात हो रही है, फ्लड्स आ जाए, मैसिव पोचिंग अटेम्प्ट हो जाए, तो उससे बचाने के लिए रीडिस्ट्रीब्यूट करने की जरूरत है। यहाँ पे एक बात आप जान लो कि काजीरंगा से भी ज्यादा जो डेंस, जो सबसे ज्यादा डेंस पॉपुलेशन है छोटे एरिया में राइनोस की, वो पोबितोरा जो था आपको बताया था, पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वहां पे है। कैरिंग कैपेसिटी जो होती है, मतलब इकोसिस्टम जितनी पॉपुलेशन को सपोर्ट कर सकता है उसको कैरिंग कैपेसिटी बोलते हैं, उसको क्रॉस कर चुकी है ऑलरेडी। और अगर अब नंबर बढ़ेंगे तो वो तो ऐसे ही एक्सटिंक्ट हो जाएंगे क्योंकि इकोसिस्टम उनको सपोर्ट नहीं कर पाएगा। इसलिए जो है ये जरूरी है कि नंबर्स वहां से रिड्यूस करके उनको नए हैबिटेट में भेजा जाए ताकि राइनो की और ह्यूमन की जो कंफ्लिक्ट है वो भी अवॉइड हो सके। क्या प्रॉब्लम है राइनोज की, देखिए, अच्छा सॉरी, एक्टिविटीज क्या है इंडियन राइनो विजन में, विजन में क्या क्या एक्टिविटीज हैं, देखिए एंटी पोचिंग एक्टिविटी है, जो उनके स्मगलर हैं, पोचर्स हैं, उनको रोका जाए। मॉनिटरिंग करनी है, इसीलिए तो डीएनए डेटाबेस वगैरह बनाना है, ट्रांसलोकेशन करना है और उस पर तो स्लाइड ही बना दी पूरी, और कम्युनिटी कंजर्वेशन भी करना है, बोडोलैंड इसीलिए तो इन्वॉल्व हो रहा है। ट्रांसलोकेशन जो है, मैंने बार बार बोल रहा हूं, आईआरबी 2020 प्रोग्राम का जो बैकबोन है वो ट्रांसलोकेशन ही है। गोल क्या है, देखिए हम ट्रांसलोकेट करें राइनोज की पॉपुलेशन को काजीरंगा नेशनल पार्क पार्टिकुलरली और पवित्रा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, यहाँ पे बहुत ज्यादा डेंस पॉपुलेशन है, तो उनको जब हम ट्रांसलोकेट करें तो ट्रांसलोकेट कहां करेंगे? मैंने आपको क्या बोला, मैंने आपको बोला सेवन प्रोटेक्टेड एरिया में डिस्ट्रीब्यूट करना। कहां से करना है? काजीरंगा नेशनल पार्क और पवित्रा से, तो दो तो वही हो गए, पहले वाले दो में भी तो रहेंगे ना, तो पांच लोकेशन नए थे। अब वो पांच लोकेशन मैं बोल दे रहा हूं। फाइव अदर प्रोटेक्टेड एरिया कौन से हैं? मानस नेशनल पार्क दिखा दिया है, लाओखोवा नेशनल पार्क, बूरा चपोरी, और साथ ही साथ जो बूरा चपोरी, कोचोरमा, कोचोमोरा जो है लाओखोवा हो गया, और दिब्रू सैखोवा हो गया, ओरांग हो गया। ऐसे करके पांच जो प्रोटेक्टेड एरिया नए हैं उनमें जो है राइनो की पॉपुलेशन को फैलानी है धीरे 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 स्टेबल करके।
जो wild life world wide wide world wild life fund जो है, जो मैंने आपको बॉडी पहले बताई, उसका डेटा अगर 2012 का देखेंगे तो असम में जो है 91% टोटल राइनो पॉपुलेशन जो इंडिया की है असम में है, और वो भी मेनली जो आपके पवित्रा और काजीरंगा में कंसंट्रेटेड है, जो कि बहुत बुरी बात है। काजीरंगा नेशनल पार्क जो है असम में, उसमें जो है 70% वर्ल्ड पॉपुलेशन राइनो का, जो इंडियन राइनो का बोल रहा हूं, 70% यहीं पे है। और एक बात कि इंडियन राइनो विजन का एम ये है कि, अच्छा ये हो गया, ये काट दो आप, एम क्या है मैंने तो बता दिया ऑलरेडी। अच्छा, तो पहला जो ट्रांसलोकेशन किया गया कहां किया गया? देखिए मानस नेशनल पार्क में डाला गया राइनो को, फर्स्ट ट्रांसलोकेशन किया गया था। फैक्ट्स जो हैं आपको थ्रेट पे बता दूं, थ्रेट तो ऑलरेडी बता दिया लेकिन थोड़ा सा और डिस्कस कर लें। देखिए जो the extent and quality of rhino का है, उनका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैबिटेट का है वो है एलुवियल ग्रासलैंड और रिवराइन फॉरेस्ट। पानी चाहिए, दलदली एरिया चाहिए, है ना, और उसी में वो रहते हैं। लेकिन ये, ये जो एरिया है एलुवियल ग्रासलैंड और जो रिवराइन फॉरेस्ट है ये घट रहे हैं क्योंकि ह्यूमन और लाइव स्टॉक का जो है, जो आपके जो मतलब ह्यूमन का तो इंटरवेंशन हो ही रहा है क्योंकि वो फॉरेस्ट वगैरह को काट रहे हैं, ग्रासलैंड बना रहे हैं, सॉरी ग्रासलैंड को वो किसमें फार्मलैंड में कन्वर्ट कर रहे हैं। और जो लाइव स्टॉक का भी इंक्रोचमेंट हो रहा है क्योंकि आप उनको चराने के लिए लेके जा रहे हो, ग्रेजिंग के लिए लेके जा रहे हो। इंडियन राइनोसेरस जो है पहले तो एक टाइम पे पूरा जो थ्रू आउट जो इंडो गैंजेटिक प्लेन है उसमें मस्ती मारता था, लेकिन उनकी हंटिंग कर दी गई, एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट हो गया, तो उनकी रेंज जो है ड्रेस्टिकली रिड्यूस होकर अब 11 साइट में हो गई नॉर्दर्न इंडिया में, और साउदर्न नेपाल मिला के जो है ओनली 11 साइट्स में अब ये सिमट के रह गया। पहले शायद ये 45 साइट में था। खास करके नाइनटीन सेंचुरी में जो तराई ग्रासलैंड में इंक्रोचमेंट हुआ साउदर्न नेपाल में, उत्तर प्रदेश के नॉर्दर्न पार्ट में, बिहार के नॉर्दर्न पार्ट में और बंगाल के नॉर्दर्न पार्ट में और ब्रह्मपुत्रा वैली में, उससे जो है राइनो की पॉपुलेशन काफी घट गई। अब यहाँ पे जो है विजन IAS ने हमें पढ़ाया था, तो वहां से मैं फैक्ट ऐड कर रहा हूं ताकि आपका वहां से भी टॉपिक कंप्लीट हो जाए। करंट अफेयर में उन्होंने बात की है कि जो काजीरंगा नेशनल पार्क है वहां पे स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स की तैयारी की गई है। उनको जो है कॉम्बैट की ट्रेनिंग दी गई। आप सोच रहे हो नेशनल पार्क में एक पार्टिकुलर एनिमल के प्रोटेक्शन के लिए उनको जो है हैवी गन्स दिए गए हैं, नॉर्मल पिस्टल नहीं है। अदरवाइज तो आईएम में हंटर तो हमको सबको बोला जाता है ना, नो, उनको जो है सोफिस्टिकेटेड गन्स दिए गए हैं कि अगर पोचर आ जाए और आपको लगे कि पोचर आप पे अटैक कर रहा है तो आप भी अटैक कर दो और पोचर को जो है मार गिराओ। इस पे काफी कंफ्लिक्ट भी हुआ था, डिबेट भी हुआ था कि क्या ये सही है। कुछ लोगों का कहना है कि पोचर बड़े गरीब होते हैं, मजबूरी में करते हैं। मैं तो गरीब मैं भी हूं, है ना, आ, मैं भी तो मतलब राइनो तो नहीं मार रहा ना। ट्रेन, इसलिए इनको ट्रेनिंग दी गई है कि आप पोचर को जो है कॉम्बैट ऑपरेशन चलाओ और साथ ही साथ जो है Understand animal behaviour was deployed in the Kaziranga national park. मतलब जो वो ट्रेन करोगे आप लोगों को, स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स बनाओगे, तो आपको तो पहले कॉम्बैट ऑपरेशन में उनको सिखाओ काम करना, और एनिमल का बिहेवियर भी सिखाओ कि ताकि वो एनिमल को समझे राइनो को और उसको प्रोटेक्ट कर पाए। और ये जो स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स बनाई गई only and only Kaziranga national park के लिए बनाई गई है असम में, भूलिएगा मत। ये जो फोर्स है उसको रेज जो किया गया उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व है, स्टेट गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व है, ताकि राइनो की पोचिंग जो है टाइगर रिजर्व में क्या है, काजीरंगा क्या है, Kaziranga national park tiger reserve भी है, टाइगर भी है, राइनो भी वहां पे। Process of setting up the special task force जो है बहुत पहले 2015 में स्टार्ट हो गया था, अब ये करंट अफेयर में आया है। और इसके लिए जो है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है उसने रिकमेंड किया था। क्यों? क्योंकि आपका जो काजीरंगा नेशनल पार्क है एक टाइगर रिजर्व भी है, तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है उन्होंने ये बोला, देखिए वहां पे टाइगर को भी मारते हैं और राइनो को भी मारते हैं, तो national tiger conservation authority NTCA ने ये रिकमेंड किया कि एक स्पेशल जो है प्रोटेक्शन फोर्स बना देते हैं, इसका क्या बोलेंगे, एसआरपीएफ। 2015 से जो है ये काम स्टार्ट हो गया था। The great one horn rhino और Indian rhino is the largest of the rhino species found commonly in Nepal, Bhutan, Pakistan, India और यहाँ पे बांग्लादेश भी जोड़ देना। उसमें जो है जो पॉपुलेशन है राइनो की, उसमें जो ग्रेट आपका जो इंडियन राइनो है लार्जेस्ट स्पेसीज है, मतलब ओवरऑल जो राइनो की जो है लार्ज, ओवरऑल जो राइनो की स्पेसीज हैं उनमें जो इंडिया वाला है वो लार्जेस्ट स्पेसीज है, ये बोलना चाह रहा हूं। और इंडिया में अभी राइनो की होम आपको बता रहे हैं 2200 बढ़ चुका है काफी, 3000 के आसपास है ओवरऑल। और यहाँ 85% लिखा हुआ है, आप इसको जो है काट दीजिए, 91% पॉपुलेशन है इंडिया में। Rhinos in India are found in parts of Uttar Pradesh, पढ़ा दिया ऑलरेडी, सारे नेशनल पार्क पता, बता दिए, कंजर्वेशन जो है एरिया वहां के मैप दिखा दिया, वेस्ट बंगाल का भी पढ़ा दिया, जल्दापारा और गोरुमारा, और असम का भी 7 लोकेशन पढ़ा दिए, उत्तर प्रदेश का दुधवा नेशनल पार्क था। तो इसके साथ ही जो है हमारा राइनो का कंजर्वेशन कंप्लीट होता है। इसी तरह जो है हम बाकी जो है नेक्स्ट में रमसार वगैरह लेके चलेंगे और बायोडाइवर्सिटी जो है आपको स्टैटिक वगैरह भी करा देंगे और डायनामिक भी करा देंगे। क्वेश्चन पे चले आइए, 2019 का upscprelims क्लियर कर लेते हैं। जो यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट है वो ये बोलता है कि the one horn rhinoceros in is rhino species native to the Indian subcontinent. Correct, no problem, native है इंडियन सब कॉन्टिनेंट बोल रहा हूं, इंडिया नहीं बोल रहा हूं, इंडियन सब कॉन्टिनेंट बोल रहा हूं। दूसरा, it is listed as critically endangered on the IUCN red list. Bell बजी? नो, वल्नरेबल है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड नहीं है। तो सेकंड स्टेटमेंट यहां पे नहीं होगा, सेकंड नहीं होगा तो ऑप्शन ए एलिमिनेट हो गया, ऑप्शन सी एलिमिनेट हो गया। लेकिन यहां पे देखिए थर्ड स्टेटमेंट, अब दो बच गए बी और डी। थर्ड स्टेटमेंट देखिए, it mainly breeds in Terai grasslands of north India. कितनी बार तो बोल दिया तराई ग्रासलैंड, 1 एंड 3 आंसर हो जाएगा। तो इसके साथ जो है हमारा ये लेक्चर कंप्लीट हो जाता है। बाकी मैं आपको जो आगे इंटरनेशनल रिलेशन भी लेकर आऊंगा, बायोडाइवर्सिटी भी लेकर आऊंगा और इकोनॉमिक्स का भी जो है नेक्स्ट जो है हम लोग चैप्टर वो स्टार्ट कर देंगे जो कि एक्सटर्नल सेक्टर है। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ आप हमें सुनते रहें और शेयर भी करें थोड़ा। और एक बात यह है कि polity के भी लेक्चर कंटिन्यू होंगे, उसमें मैं आप नेक्स्ट जो आपको पढ़ाऊंगा कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म पढ़ाऊंगा, जो कि लक्ष्मीकांत में शायद नहीं है, तो ऊपर से पढ़ाऊंगा और फिर आगे जो उसके चैप्टर चलते रहेंगे।
नेक्स्ट ये बात है कि हमने जो है टेलीग्राम पे हमारा चैनल तो था ही, upsc पीएससी कॉरिडोर या टिप्स फॉर upsc करके आप सर्च कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, सारे अपडेट वहां पे, क्विजेज वगैरह जो है आशीष बहुत अच्छे तरीके से चला रहे हैं। साथ ही साथ अभी रिसेंटली डिमांड हुई थी तो हमने क्या किया है, हमने upsc पीएससी कॉरिडोर का एक फैमिली ग्रुप बनाया है, वो आप सबके लिए ओपन है, तो आप उस फैमिली ग्रुप में आ जाइए। आपको सर्च क्या करना है टेलीग्राम पे, at the rate UPSC PSC corridor, corridor का spelling C O R R I D O R, okay. तो इसको जो है आप ज्वाइन कर लीजिए, उस पर मैं और बाकी आशीष और बाकी कई लोग जो हमारे फैमिली के मेंबर्स हैं ओपनली वहां पे कम्युनिकेट करते हैं, तो आप वहां पे आ जाइए। That's it इतने लेक्चर में। चलिए अब नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात करते हैं। अपने ध्यान रखिए, पढ़ाई करिए, बाय बाय।